Hello friends, welcome to ixamBee. I am Sushil Ragde, ex manager Reserve Bank of India. और इसके बारे में मैंने एक वीडियो कुछ दिन पहले बनाया था यूनिवर्सल बैंकिंग के बारे में, और कल ही इसके बारे में RBI का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सर्कुलर आया है। इसके ऊपर 100% क्वेश्चन आएगा, आपके RBI के फेज़ वन में आ सकता है, फेज़ टू ईएसआई में आ सकता है, फेज़ टू फाइनेंस में आ सकता है, और इंटरव्यू में तो 100% पूछा जाएगा, because this is very very important development, जहां पर हमारे जो SFBs है, Small Finance Banks, उनको Universal Banks में कन्वर्ट करने के लिए वॉलेंटरली एप्लीकेशन RBI ने मंगवाए हैं। ठीक है, तो ये क्या सर्कुलर है देखेंगे, तो चलो यहाँ पे वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो अगर आपने आज का न्यूज़पेपर देखा होगा, डेली सुबह मैं आठ न्यूज़पेपर न्यूज़पेपर पढ़ता हूँ, कुछ उसमें से जनरल न्यूज़पेपर्स होते हैं और कुछ यहाँ पे आपके उसको आप बिजनेस न्यूज़पेपर या इकोनॉमिक न्यूज़पेपर कह सकते हैं। तो ये है आपका बीएल बिजनेस लाइन जो हिंदू ग्रुप का है, ये है इकोनॉमिक टाइम्स जो टाइम्स ऑफ टाइम्स ग्रुप का है, और ये है बिजनेस स्टैंडर्ड। ठीक है, अगर आप देखेंगे सारे पेपर के फ्रंट पेज पे ये न्यूज़ आया हुआ है। और अगर आपको एक्चुअली अगर नहीं पढ़ना है RBI का सर्कुलर वेबसाइट पे जाके, और अगर आपको डेली न्यूज़पेपर पढ़ने का भी आदत है, तो आपको वहाँ पे ये सारा इन्फॉर्मेशन एक क्या कहते हैं न्यूज़ के फॉर्म में, शॉर्ट फॉर्म में मिल जाएगा। जैसे गाइडलाइंस में क्या क्या लिखा है, वैसे तो हम एक्चुअल सर्कुलर भी देखेंगे, लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एनपीए कितना होना चाहिए, उसके बाद नेटवर्क कितना होना चाहिए, कौन कौन से Small Finance Banks है, ठीक है, वो भी नाम आ सकता है, उनका नेटवर्थ कितना है, कैपिटल एडिक्वेसी कितनी है, ठीक है, ग्रॉस एनपीए, नेट एनपीए पिछले दो साल का ये यहाँ पे दिया हुआ है। तो अगर आप न्यूज़पेपर भी पढ़ेंगे तो आपको सारी जानकारी RBI related, NABARD related, SEBI related मिलती रहेगी। ये अपना अपना चॉइस है, आपको जो अच्छा लगता है वो आप कर सकते हैं। तो ये वो सर्कुलर है, अगर आप देखेंगे ट्वेंटी सिक्स अप्रैल का, आ, ये है डिपार्टमेंट ऑफ रेगुलेशन है आपका, ऑल Small Finance Bank के लिए है, और small finance bank to universal bank. यहाँ पे जो सेक्शन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एक दो बार एग्जाम में आ चुका है, आगे भी आ सकता है। Section twenty two one of the B R act, B R N की बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट का ये सर्कुलर। यहाँ पे एप्लीकेबिलिटी क्या है, सा, सारे Small Finance Banks के लिए एप्लीकेबल है। प्रोविजंस क्या क्या है, क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होगा, यहाँ पे शेड्यूल स्टेटस होना चाहिए, पिछले पाँच साल क्या पाँच साल के लिए लिस्टेड होना चाहिए स्टॉक एक्सचेंजेस पे, मिनिमम नेटवर्थ है one thousand crore as per the previous quarter. उसके बाद सी आर ए आर जो है SFB का वो यहाँ पे फॉलो करना है। नेट प्रॉफिट होना चाहिए last two financial, net profit यानी कि मतलब लॉस नहीं होना चाहिए, भले वो दो चार रुपए का भी हो लेकिन वो प्रॉफिट में होना चाहिए। ठीक है, ग्रॉस एनपीए कितना होना चाहिए तीन परसेंट, नेट एनपीए कितना होना चाहिए एक परसेंट से कम।
for the last two financial years. तो ये हंड्रेड परसेंट एग्जाम में आने ही वाला है, तो आपको ये पढ़ना है, समझ लेना है और इसका रट्टा लगाना है। अदरवाइज अगर आपको याद नहीं रहेगा तो आप एग्जाम में कैसे लिखेंगे। कभी-कभी क्या होता है, डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन आंसर भी आ सकता है, तो आपको ये लिखना भी पड़ेगा। अदरवाइज एमसीक्यू में ऑप्शंस रहेंगे तो आपको राइट ऑप्शन सेलेक्ट करने के लिए आपको वो नंबर्स याद होने चाहिए, ठीक है। अभी क्या क्या है शेयर होल्डिंग पैटर्न्स, अगर आप देखेंगे ना प्रमोटर्स के बारे में काफ़ी सारे प्रोविजंस है, ये आपको सारा पढ़ना है। और eligible, uh, eligible S F Bs having diversified loan portfolio will be preferred, यानी कि उनका कोई एक ही एरिया में नहीं होना चाहिए, ठीक है। डाइवर्सिफिकेशन यानी कि एग्रीकल्चर है या उसके बाद लोन है, मतलब क्या कहते हैं व्हीकल लोन है, हाउसिंग लोन है, अलग-अलग एरियाज में अगर होगा तो उसको प्रेफरेंस दिया जाएगा। उसके साथ ही फर्दर ऑन द ट्रांजिशन, मतलब जब वो SFB है Universal Bank यानी कि नॉर्मल बैंक, हमारा जो एस बी आई है, एच डी एफ सी, उसके बारे में मैंने वीडियो बनाया है, वो आप, आपको देखना है और उसका जो पी पी टी है वो मैंने इसको कंटिन्यूशन में आगे दिया हुआ है। Bank will be subjected to all the norms including N O F S C structure as applicable as per the said guidelines. ये है आपका non operative financial holding company, ठीक है। तो ये है कि कहाँ कहाँ एप्लीकेशन करना, ये कोई इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन जैसे मैंने पहले कहा था ऑन टैप, अगर आपने मेरा प्रीवियस वीडियो देखा तो ऑन टैप यानी कि कभी भी करो, लेकिन अभी उन्होंने क्या है, अभी एक स्पेशल विंडो ओपन किया है, यानी कि अभी एक स्पेशल डेस्क RBI में सेल क्रिएट किया जाएगा, यानी कि ये जो काम है ये फास्टर तरीके से हो सकता है। तो अगर आप देखेंगे ये वीडियो है, मैंने इसका पीपीटी यहाँ पे लगा दिया है, तो ये मैंने कुछ दिन पहले बनाया था जिसमें मैंने एक्सप्लेन किया था कि यूनिवर्सल बैंकिंग क्या क्या होता है। तो ये सारा आप यहाँ पे जाके देख सकते हैं, तब आपको पता चलेगा यूनिवर्सल बैंकिंग क्या होता है। और यहाँ पे मैंने वीडियो में बताया था कि S F Bs and payment banks कोई भी एप्लीकेशन कर सकता है, लेकिन अभी जो विंडो ओपन हुआ है वो सिर्फ Small Finance Bank के लिए ओपन हुआ है, लेकिन पेमेंट बैंक को अगर ऑन टैप फैसिलिटी में अप्लाई करना है तो वो अप्लाई कर सकता है। अभी RBI Grade B के लिए हमने सेवन्थ बैच का अनाउंसमेंट किया है, उसका ये Study Plan है। अगर आपको ये पूरा डाउनलोड करना है तो कमेंट सेक्शन में जाके आप देख सकते हैं। अभी आज शाम को ट्वेंटी सेवन्थ अप्रैल यानी कि आठ बजे शाम को एक वर्कशॉप होने वाला है, जिसमें हम RBI है, सेबी है और आईएफएससी तीन एग्जाम है, इसकी तैयारी कैसे करनी है, प्राची मैम रहेगी, मैं रहूँगा, तुषार सर रहेंगे। आप वहाँ पे आपके जो क्वेश्चन से पूछ सकते हैं, यहाँ पे कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं या फिर आप इस नंबर पे भी कॉल करके भी पूछ सकते हैं। अगर इसके बारे में आपको और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thanks for watching this video and all the best for your studies and upcoming examinations.